आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें दिया गया है इफ़ ए जो है सेट हमारा कंटेन करता है वन टू थ्री को, ठीक है, और जो बी है वो कंटेन करता है element one two three four five six seven eight को, then the number of the function of f from A to B such that कि जो हमारा f ऑफ आई हो वो हमारा less than equal to f of j हो for all I less than j के लिए, ठीक है। तो ये कंडीशन हमें दे रखा है। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग हमारे कितने नंबर ऑफ फंक्शन होंगे ये हमसे पूछा गया ए टू बी में। तो अपन यहाँ पे सबसे पहले सेट ए बनाते हैं। ये सेट ए रहा हमारा और ये सेट बी रहा मान लो, ठीक है। सेट ए में ये हमारा सेट ए था और ये हमारा सेट बी था। सेट ए में कौन से एलिमेंट थे तो वन टू और थ्री। सेट बी में हमारे one two three four five six seven and eight, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन हमें दे रखा है कि i greater than sorry i less than j होना चाहिए और यहाँ पे f ऑफ आई जो होगा हमारा क्या होगा, less than equal to f of j होगा। तो अगर मैं i को लेट से वन मानता हूँ, i को मैंने वन माना, ठीक है, तो यहाँ से अपन क्या लिख सकते हैं कि f ऑफ जो वन होगा, ठीक है, वो लेस देन इक्वल टू क्या होगा, f ऑफ टू होगा, और ये हमारा लेस देन इक्वल टू क्या होगा, f ऑफ थ्री होगा। ये हमें पता है क्योंकि i हमारा क्या है, i हमारा लेस देन जे है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग अपन देखें तो अगर i को मैंने फिक्स कर दिया वन, तो यहाँ से f ऑफ वन से बड़ा हमारा f ऑफ टू होगा, ठीक है, या f ऑफ टू से बड़ा या बराबर हमारा f ऑफ थ्री होगा, ये हमें पता है, ठीक है। इस कंडीशन के अकॉर्डिंग अपन लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने लिखा। अब लेट से केस वन में बोलता हूँ f ऑफ वन को मैंने फिक्स कर दिया, f ऑफ वन को मैंने लेट से फिक्स कर दिया वन के इक्वल, ठीक है। तो जो f ऑफ टू होगा, ठीक है, यानी कि f ऑफ टू होगा, तो f ऑफ टू के केसेज अपन यहाँ पे बनाते हैं। तो f ऑफ टू को मैं पहले एज्यूम करता हूँ मान लो वन के इक्वल, ठीक है, क्योंकि f ऑफ वन मेरा f ऑफ टू के इक्वल हो सकता है, यहाँ पे इक्वलिटी के साइन है। और यहाँ से हमारा एफ थ्री क्या हो जाएगा, एफ थ्री के जो पॉसिबल केसेज हो जाएंगे वो हमारे f ऑफ वन और f ऑफ टू पे डिपेंड करेंगे। तो f ऑफ टू अगर मेरा वन है तो f ऑफ थ्री हमारा क्या होगा, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग अपन देखें तो ये अगर यहाँ पे मैं वन रखूँ तो वन से बड़ा या बराबर होगा, यानी कि greater than equal to one हो जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए अपन देखते हैं कितने केसेस पॉसिबल हैं। तो f ऑफ थ्री वन या वन से बड़ा, तो वन या वन से बड़ा यहाँ पे कितने केसेस हो जाएंगे, एट केसेस, ठीक है। वन से एट तक हमारी पॉसिबिलिटी है। तो f ऑफ थ्री की पॉसिबिलिटी हमारी क्या आ जाएगी, वन टू थ्री फोर से लेके कहाँ तक, एट तक, ठीक है। तो इतनी सारी पॉसिबिलिटी आ जाएगी। अब लेट से यहाँ पे मैंने f ऑफ यहाँ पे टू को अगर टू रखा होता, ठीक है, तो f ऑफ टू अगर मैं रखूंगा तो f ऑफ थ्री की पॉसिबिलिटी टू या टू से बड़ी होगी, यानी कि f ऑफ थ्री हमारा कितना पॉसिबल हो जाएगा। अभी भी ये सेकंड केस है जिसमें f ऑफ वन को हमने अभी भी वन माना है, ओके। सबसे लिस्ट वैल्यू हमने अभी i का वन उठाया है क्योंकि इसमें i हमारा सबसे लिस्ट क्या है, वन है, ओके, इसलिए अभी वन पे अपन केस देख रहे हैं। तो f ऑफ थ्री की पॉसिबिलिटी हमारी क्या हो जाएगी उस समय, तो यहाँ से टू या टू से बड़ा होगा, यानी कि टू से लेके एट तक, ओके। तो यहाँ पे टोटल केसेस पॉसिबल थे एट, वन से लेके एट तक, और यहाँ पे टोटल केसेस कितने पॉसिबल है, सेवन, टू से लेके एट तक, ठीक है। तो अब देखो ऐसे ही सिमिलरली अगर मैं फिर से थर्ड केस बनाऊँ जिसमें f ऑफ़ वन की वैल्यू वन है, ओके, और f ऑफ़ टू की वैल्यू अभी भी हमने टू रखी है तो f ऑफ़ थ्री की value sorry f of two की वैल्यू हमने मान लो थ्री रख दी, ठीक है, क्योंकि टू हमने रख चुका था तो f ऑफ़ थ्री की वैल्यू हमारी क्या होगी, थ्री या थ्री से बड़ी होगी, यानी कि f ऑफ़ थ्री की वैल्यू पॉसिबल क्या क्या है हमारी तो f ऑफ़ थ्री की पॉसिबिलिटी है थ्री से लेके एट तक, ओके, यानी कि टोटल हमारे सिक्स पॉसिबल केसेज हो जाएँगे इस केस में। ऐसे ही मैं आके इंक्रीज करते जाऊँगा, ठीक है, तो उस समय जब मैं f ऑफ़ टू का वैल्यू अगर मैं यहाँ पे डायरेक्टली एट रख दूँगा, ठीक है, तो f ऑफ़ थ्री का वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट या एट से बड़ा हो जाएगा। अब देखो जो पॉसिबिलिटी है हमारी f ऑफ़ थ्री के होने की, वो मैक्सिमम एट तक ही जा सकता है, ठीक है, तो एक ही केस पॉसिबल है, यानी कि इस केस में हमारी पॉसिबिलिटी क्या है, वन है, ओके, तो वन हमारा यहाँ पे पॉसिबल है। तो यहाँ से अपन देखें तो टोटल हमारे केसेस कितने आ गए, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टोटल, इसलिए टोटल केसेज टोटल केसेज हमारे कितने हो जाएँगे, तो फ़र्स्ट केस में अपन देख सकते हैं एट एट पॉसिबिलिटी थी हमारी, सेकेंड केस में सेवन, ठीक है, तो एट प्लस सेवन मैं यहाँ पे लिखूंगा eight plus seven plus six up to कहाँ तक, तो वन तक, ओके। और ये अपन किसके लिए टोटल केसेज निकाल रहे हैं, तो total cases four f of one, total cases जब हमारा f ऑफ़ वन क्या था, वन था, ठीक है, तो f ऑफ़ वन जब हमारा वन था उस समय टोटल केसेज अपन निकाल रहे हैं, ठीक है, जब हमने f ऑफ़ वन को क्या माना है, वन माना है, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो ये हमारा आ जाएगा फ़र्स्ट एन नेचुरल नंबर का जो सम होता है फार्मूला, वो होता है n into n plus one divide by two. तो सिमिलरली यहाँ पे मैं रखता हूँ तो वन से लेके एट तक हमारा समेशन है, क्या आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा eight into eight plus one divide by two, that is eight into nine divide by two, okay. तो ये बन जाएगा four into nine that is thirty six. अब यहाँ पे अपन सीरीज बना लेते हैं। देखो अगर मेरा f ऑफ़ वन का वैल्यू वन था तो उस समय टोटल केसेस कितने पॉसिबल आए, तो थर्टी सिक्स। अगर मैं f ऑफ़ वन का वैल्यू फिक्स कर दूँ टू के इक्वल, ठीक है, तो अगर मेरा f, f ऑफ़ वन मेरा क्या हो जाएगा उस समय टू हो जाएगा, ठीक है। तो f ऑफ़ वन अगर मेरा टू हो जाएगा तो उस समय इन सब में से एक एक केस को माइनस करना होगा। F ऑफ़ टू हमारा क्या हो रहा है, सॉरी f ऑफ़ वन हमारा टू हो रहा है, तो f ऑफ़ टू भी हमारा टू हो जाएगा और f ऑफ़ थ्री भी हमारा greater than equal to two हो जाएगा। तो यहाँ टू से स्टार्ट होगा, यानी कि टोटल केसेस सेवन बन जाएंगे और यहाँ पे हमारे सिक्स बन जाएंगे और यहाँ पे फाइव। ऐसे ही अपन लिखे तो ये हमारे टोटल कितने केसेस हो जाएंगे, यानी कि यहाँ पे अपन लिखें तो ये हमारा स्टार्ट होगा सेवन सिक्स से लेके वन तक, ठीक है। तो वन से लेके सेवन तक का सम, यानी कि यहाँ पे अपन देखें तो ये हो जाएगा seven into eight divide by two, यानी कि ये केस कितने बन जाएंगे, तो four into seven that is twenty eight case, यानी कि एट केस डिक्रीज हो रहे हैं। अब f ऑफ़ वन का वैल्यू अगर मैं थ्री एज्यूम, तो ये बेसिकली समेशन था वन प्लस, ठीक है, वन प्लस टू से लेके एट तक का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ one plus two plus three plus up to कहाँ तक, तो एट तक का समेशन था। और ये हमारा समेशन था one plus two plus up to कहाँ तक, तो सेवन तक का। और ये हमारा जो नेक्स्ट समेशन आएगा वो वन से लेके सिक्स तक का आएगा, ठीक है। तो ये वन से लेके सिक्स तक, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा six into seven divide by two, यानी कि ये three into seven that is twenty one, okay. अब देखो अगर मेरा f ऑफ़ वन का वैल्यू मैंने यहाँ पे फोर एज्यूम किया होता तो ये हमारा समेशन क्या आया था, यहाँ पे समेशन बन जाता हमारा वन से लेके, ठीक है, फाइव तक का, यानी कि यहाँ पे मैं लिखता five into six divide by two that is fifteen और जब मेरा f ऑफ़ वन मेरा फाइव होता तो उस समय ये समेशन मेरा होता वन प्लस टू से लेके, ठीक है, फोर तक का, यानी कि यहाँ पे लिखता फोर इंटू, ठीक है, फोर इंटू फाइव, यहाँ पे क्या लिखता मैं, फोर इंटू फाइव, ओके, तो four into five divide by two that is यहाँ पे टेन हो जाता। और f ऑफ़ वन का वैल्यू अगर सिक्स होगा तो उस समय यहाँ पे समेशन मैं किसका लिखूंगा, तो one plus two plus three का, तो यहाँ से हमारा जो होता three into four divide by two that is six. और f ऑफ़ वन का वैल्यू अगर मैं सेवन एज्यूम किया होता तो ये मेरा क्या बन जाता, तो वन प्लस टू का समेशन, ठीक है, तो वन प्लस टू का समेशन हमारा क्या होता है, थ्री होता है। और जब f ऑफ़ वन मेरा एट के इक्वल होता तो उस समय हमारे सिर्फ एक ही केस पॉसिबल होता, यानी कि एक, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो टोटल केसेस कितने हो गए, thirty six plus twenty eight, ठीक है, total cases thirty six plus twenty eight, okay. उसके बाद हमारा आ जाएगा ट्वेंटी वन प्लस फिफ्टीन, तो ये twenty one plus fifteen plus, ठीक है, ten plus six, ten plus six plus three plus one, तो ये टोटल हमारे आ गए हैं वन ट्वेंटी। तो हमारे कितने केसेस पॉसिबल हो गए, वन ट्वेंटी, ठीक है। तो this is our answer for this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।